नमस्कार। SIDDHI HINDI VIDYALAYA के यूट्यूब चैनल में मैं हर्षद जानी आप सभी विद्यार्थी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। कक्षा दसवीं के अंतर्गत सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस सब्जेक्ट लेकर पुनः एक बार आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूँ। यदि वीडियो पसंद आता है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और अधिक से अधिक आप लोगों के ग्रुप के अंतर्गत इसको शेयर करना है। लेसन की शुरुआत करूँ उससे पहले एक सुंदर सा सुविचार देखते हैं। कामयाब होने के लिए कई बार हम जो है उसी में शुरुआत कर लेनी होती है, भले तैयारी पूरी ना हो, क्योंकि ये इंतज़ार करने से काफ़ी बेहतर है। और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने इंतज़ार को छोड़कर एक नई ऑनलाइन सिस्टम की जो सुबह हुई है उस सुबह को स्वीकार करके आप लोगों ने एक नई शुरुआत की होगी। और जो पहला लेसन हम लोगों का पूरा हुआ उसको समझकर आपने उसकी नोट भी बनाने का प्रयत्न किया होगा। उसी क्रम में दूसरा लेसन भी हम लोगों का चालू हो गया है। तो दूसरे लेसन के आगे के मुद्दे चालू करूँ उससे पहले आइए मिलकर एक दो मिनट की प्रार्थना हम लोग करते हैं।
इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम चले नेक रास्ते पे हमसे भूल कर भी कोई भूल होना। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना।
लेसन नंबर दूसरा आप लोगों को विदित है कि भारत की सांस्कृतिक या सांस्कृतिक विरासत, परंपराएँ, हस्तकला और ललित कला नाम का लेसन हम लोगों का चालू है। उस लेसन के अंतर्गत हम लोगों ने भारत की कुल कलाओं का परिचय लिया था। उन कुल कलाओं के नाम आप लोगों को मालूम है कि भारत की कुल चौंसठ कलाएँ हैं। और ये दो दूसरा लेसन है वो पूरा चौंसठ कलाओं के अंतर्गत पंद्रह एक कलाओं का लेसन इसको माना जाता है। चौंसठ कलाओं को पढ़ने के लिए तो हमें समय चाहिए, लेकिन उन चौंसठ कलाओं में जो खास प्रसिद्ध कुछ कलाएँ हैं, उन कलाओं के अंतर्गत जो नाम आते हैं वो नाम में खासकर हस्तकला, ललित कला, संगीत कला, चित्रकला, कला बंतु हुनर, चित्रकला, नाट्यकला, नृत्य कला, मिट्टी कला, कढ़ाई बुनाई कला, जरी कला, योग कला और धातु कला जो हमने लास्ट में पढ़ी थी वगैरह के बारे में आप लोग शायद इसके बारे में परिचित हो। अब नया जो आप लोगों का मुद्दा आपकी किताब के अंतर्गत है उनके बारे में मैं बात करूं तो पेज नंबर 11 पर आ जाइएगा। काष्ठकला नाम का एक टॉपिक आप लोगों के सामने है और वो काष्ठकला के अंतर्गत के जो मुद्दे बनते हैं उन मुद्दों को मैं बताने का आप लोगों को प्रयत्न करूंगा। सबसे पहले मैंने एक छोटी सी परिभाषा लिखने का प्रयत्न किया है, तो परिभाषा नोट डाउन करनी हो तो कर लीजिएगा कि भाई जिस कला का यहाँ पर लिखा हुआ है कि जिस कला का निर्माण करने के लिए लकड़ी का उपयोग होता हो उस कला को काष्ठकला के नाम से पहचाना जाता है। पुनः एक बार, जिस कला का निर्माण करने के लिए लकड़ी का उपयोग किया जाता हो उसे काष्ठकला कहा जाता है। एक मुद्दा हो गया। अब किताब के हिसाब से यदि आप चलते जाओ तो दूसरा मुद्दा कि मानव जीवन का संबंध प्रारंभ से ही वृक्ष और जंगलों के साथ जुड़ा हुआ है। दूसरा मुद्दा, पहला परिभाषा लिखा, दूसरा मुद्दा मानव जीवन का प्रारंभ से ही काष्ठकला के साथ संबंध जुड़ा हुआ है। शुरुआत में हम लोग उपयोग, तीसरा मुद्दा जो है कि भाई काष्ठकला का लोग क्या-क्या उपयोग करते हैं, तो आप लोगों की किताब के अंतर्गत में है कि शुरुआत का ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग होता था, उसके बाद धीरे-धीरे औजारों के रूप में, भवनों के निर्माण के रूप में, मकानों के निर्माण के रूप में लकड़ी का उपयोग होने लगा। मतलब तीसरा मुद्दा कि भाई शुरुआत में ईंधन के रूप में, भवनों के निर्माण में, औजारों में और मकानों को बनाने में लकड़ी का उपयोग होने लगा। उसी क्रम के अंतर्गत आगे आप बढ़ते हो तो उसके अंतर्गत आप लोगों को दिया हुआ है कि भाई मूर्तियाँ है, बालकों के लिए खिलौने हैं, गोखा, टाका बोलते टाका, खंबे है, खिड़की, दरवाजे पर अटारी, सिंहासन, कुर्सी, जाली वगैरह का निर्माण करने के लिए भी काष्ठकला। इन शॉर्ट पहला मुद्दा परिभाषा, दूसरा मुद्दा मानव जीवन का संबंध प्रारंभ से ही जंग, वृक्ष और जंगलों के साथ जुड़ा हुआ है। तीसरा उसका उपयोग ईंधन के रूप में, औजारों को बनाने में, भवनों को बनाने में, मकानों को बनाने में, मूर्तियों को बनाने में, लकड़ियों को बनाने में, बालकों के लिए खिलौने बनाने के लिए, खिड़की दरवाजे, अटारी, सिंहासन, कुर्सियाँ वगैरह बनाने के लिए काष्ठकला का उपयोग होता रहा है। चौथा जो मुद्दा है वो कि पूरे भारत में गुजरात के अंतर्गत संखेड़ा का जो फर्नीचर है, वहाँ का जो लकड़ी का झूला है और कच्छ के अंतर्गत ईडर के जो खिलौने हैं, वो खिलौने काष्ठकला के सर्वश्रेष्ठ उदाहरण माने जाते हैं। अर्थात काष्ठकला के चार मुद्दे आप लोगों को किताबी पेज पर लिखने रहेंगे। परिभाषा है, दूसरा मानव का संबंध है, तीसरा उसका उपयोग है और चौथा उसका गुजरात के अंतर्गत पूरे भारत में सबसे अधिक काष्ठकला गुजरात की प्रसिद्ध मानी जाती है। और पांचवा मुद्दा यदि आप लोगों को लिखना हो तो आप ऐसा भी लिख सकते हैं कि काष्ठकला के साथ कारपेंटर, लकड़ी बनाने वाला जो व्यक्ति होता है वो जाति काष्ठकला के साथ सुथार जाति जुड़ी हुई है, ऐसा माना जाता है। इस प्रकार काष्ठकला के मुद्दों के अंतर्गत आप चार मुद्दों के अंतर्गत इस मुद्दों को सरलता से मतलब पूरा कर सकते हो। इसी क्रम में यदि आप लोग आगे जाओ तो दूसरी कला है जिसका नाम है जड़ाऊ कला। किताब के अंतर्गत पेज नंबर 11 पर आप लोगों को जड़ाऊ कला दी है। मैंने उनकी भी परिभाषा बनाने का प्रयत्न किया है। मतलब पहली कला हम लोगों ने देखी जिसका ये पांच मुद्दे आप लोगों को दो अंकों में मैंने बताए। अब दूसरी जो कला है वो कला का नाम है जड़ाऊ कला। जड़ाऊ का मतलब होता है जड़ना, लगाना, अर्थात विभिन्न प्रकार के आभूषणों पर किताब के अंतर्गत परिभाषा नहीं दी है, आप लोग एक बार नोट डाउन कर लीजिएगा कि विभिन्न प्रकार के आभूषणों पर हीरे मोती जड़ने की कला को जड़ाऊ कला कहते हैं। फिर से एक बार, विभिन्न प्रकार के आभूषणों पर हीरे मोती को जड़ने की कला को जड़ाऊ कला कहते हैं।
अलंकार और जड़ाव का काम की कला भारत की प्राचीन कला है। पहला मुद्दा परिभाषा, दूसरा ये प्राचीन कला मानी जाती है, तीसरा भारत के राजा, सम्राट या शासक उस समय के श्रीमंत वगैरह जिन स्वर्ण और अलंकारों को धारण करते थे उनमें ज़्यादातर हीरे मोती, मतलब जड़ाऊ कला से जड़ित गहने कौन-कौन पहनता था। पहला परिभाषा, दूसरा ये हमारी प्राचीन कला है, तीसरा जड़ाऊ कला के गहनों का उपयोग कौन-कौन करता था, तो कि खासकर सम्राट, राजा, श्रीमंत वर्ग अलंकारों से बने हुए जो गहने होते थे, हीरे माणिक मोती के जो गहने बने थे उनका अधिकतर उपयोग करते हैं। भारत में जड़ाऊ कला के अंतर्गत खासकर हीरा, मोती और माणिक प्रमुख माना जाता है। चौथा मुद्दा, क्या-क्या बनते थे सर, या तो क्या-क्या बनाया जाता था, तो कीमती रत्नों को गले का हार, बाजूबंद, कड़ा, मुकुट, माथ बेंदी। माथ बेंदी बहनों को मालूम होगी कि भाई माथे पर जो मांग टीका होता है वो, अंगूठी, नथड़ी वगैरह, नथड़ी नाक में पहनी जाती है। पुनः एक बार गले का हार, बाजूबंद, कड़ा, मुकुट, माथ बेंदी, अंगूठी, नथड़ी आदि जड़ाऊ कला के प्रसिद्ध गहने माने जाते हैं। इन शॉर्ट, पहला मुद्दा परिभाषा, दूसरा प्राचीन कला है, तीसरा कौन-कौन पहनता था और चौथा उसमें से क्या-क्या बनाया जाता था। और पांचवा जो मेन मुद्दा आपको पसंद आएगा कि पूरे विश्व में राजस्थान के बीकानेर की जो जड़ाऊ कला है वो विश्व प्रसिद्ध जड़ाऊ कला मानी जाती है। पुनः एक बार, राजस्थान के बीकानेर की जड़ाऊ कला विश्व प्रसिद्ध कला मानी जाती है। इस प्रकार से जड़ाऊ कला में आप लोगों को पांच मुद्दे लिखने हैं। उसके बाद की जो कला है वो आप लोगों की किताब के अंतर्गत दी है अकीक कला। अकीक कला के अंतर्गत आप लोग पेज नंबर 11 पर चले जाओ तो उसमें दिया है कि अकीक क्या है। पहला मुद्दा मैंने इसमें परिभाषा इसलिए नहीं दी कि आपकी किताब में दी है कि अकीक भारत की कई नदियों और घाटी प्रदेशों से मिलने वाला एक कीमती पत्थर है। ये मुद्दा तो कहने के लिए एक ही है, पर इसमें दो मुद्दे हैं। एक, अकीक कहाँ से प्राप्त होता है, कहाँ से प्राप्त होता है? तो कि नदियों के घाटी प्रदेश से। और दूसरा, अकीक है क्या? तो आपको दिया है कि अकीक एक प्रकार का कीमती पत्थर है, मतलब दो मुद्दे हुए। तीसरा, अकीक में क्या क्या आता है? तो कि अकीक में चकमक और अर्ध पारदर्शक सुंदर लाल पत्थर मुख्य है। मतलब चकमक आप लोगों ने देखे होंगे और सुंदर लाल पत्थर जिसका बहुत सारे लोग ब्रेसलेट के रूप में, नंग के रूप में कहीं ना कहीं हाथों में उपयोग करते हुए एक प्रकार का कीमती पत्थर है जिसको अकीक के नाम से पहचाना जाता है। पहला, कहाँ से प्राप्त होता है? वापस एक बार, नदियों के घाटी प्रदेश से। दूसरा, अकीक क्या है? अकीक एक कीमती पत्थर है। तीसरा, उसमें से क्या क्या इसमें किसका समावेश होता है? तो कि चकमक, अर्ध पारदर्शक सुंदर लाल रंग का पत्थर वगैरह। चौथा मुद्दा, ये किस प्रकार का होता है या तो अकीक कहते किसको है? तो विशेष करके सिलिका मिश्रित, सिलिका मतलब एक प्रकार की सफेद, सिलिका मिश्रित नीले या तो सफेद रंग का जो पत्थर होता है वो पत्थर को अकीक कहते हैं। कैल्सीडोनिक आपकी किताब में आप सिलिका लिखो तो भी सही है और कैल्सीडोनिक लिखो तो भी सही है। अर्थात विशेष करके सिलिका मिश्रित नीले या तो सफेद रंग के पत्थरों को अकीक कहा जाता है। चार मुद्दे हुए। पांचवा, पूरे भारत में सबसे अधिक समुद्री किनारा गुजरात के पास है। उसमें भी खासकर गुजरात में सूरत, खंभात, अहमदाबाद और राणपुर विभिन्न क्षेत्रों में अकीक प्राप्त होते हैं। अंडरलाइन करनी हो तो कर लीजिएगा। पुनः एक बार, गुजरात में सूरत, खंभात, अहमदाबाद और राणपुर जैसे क्षेत्रों में अकीक के पत्थर प्राप्त होते हैं। और जो पत्थर प्राप्त होते हैं अकीक के, उनके गहने कहाँ बनते हैं? ध्यान दीजिएगा, खंभात अकीक के पत्थर प्राप्त होते हैं, लेकिन उसमें गहने बनाने के लिए केवल खंभात भेजा जाता है। इस प्रकार से उसमें से क्या-क्या बनता है तो आप लोग देख सकते हैं कि अकीक के पत्थरों की माला या मणका उसमें से तैयार किया जाता है। इस प्रकार पांच या छह मुद्दे अकीक कला के अंतर्गत आप लोग लिख सकते हो। उसी क्रम के अंतर्गत एक और कला है जिसका नाम है चित्रकला, जिसका नाम है चित्रकला। आपकी किताब के अंतर्गत चित्रकला दी है, फिर भी एक परिभाषा आप लोग नोट डाउन करनी हो तो कर लीजिएगा चित्रकला की, कि रंग, रेखा और आकार। फिर से एक बार, रंग, रेखा और आकार के द्वारा निर्मित होने वाली कला को चित्रकला कहते हैं। परिभाषा आप लोगों को टैली हो गई। दूसरा मुद्दा उसके अंतर्गत हमारी भारत की जितनी भी कलाएँ हैं उन सभी कलाओं में चित्रकला सर्वोपरि मानी जाती है। एमसीक्यू उत्तर यदि आप लोगों को पूछे कि भारत की सभी कलाओं में सर्वोपरि कला कौन है, तो चित्रकला। परिभाषा आप लोगों को मैंने बता दी। उसमें उसकी विशेषता तो दिए तीसरी लाइन में कि प्रकृति के जड़ और चेतन, जड़ मतलब निर्जीव और चेतन मतलब सजीव, सजीव में रहे हुए भावों को दर्शाने की क्षमता है किसमें? चित्रकला। मतलब पहला परिभाषा, दूसरा सभी कलाओं में श्रेष्ठ है या सर्वोपरि है, और तीसरा उसकी विशेषता। क्या है विशेषता? कि चित्रकला प्रकृति के जड़ और चेतन स्वरूप में रहे हुए भावों को दर्शाने का काम करती है। नंबर चौथा, चित्रकला कितने वर्ष पुरानी है? तो चित्रकला भारत की पाँच पाँच हजार वर्ष पुरानी विरासत है और उसके अवशेष हमें कहाँ से मिले? तो कि हड़प्पी संस्कृति से उसके, मतलब दो मुद्दे बनेंगे। एक, चित्रकला पाँच हजार वर्ष पुरानी है और उसके अवशेष हमें कहाँ से मिले? तो कि हड़प्पा से हमें उसके अवशेष मिले हैं। पुरातत्व विभाग के उत्खनन, उत्खनन का मतलब होता है खोद काम करना। खोद काम के द्वारा भारत की चित्रकला के नमूने हमें प्राप्त हुए हैं। क्या क्या मिला? तो कोई गुफा के चित्रों में पशु पक्षियों के आलेखन, हड़प्पा के लोग मिट्टी के बर्तनों के ऊपर भौमितिक रेखांकन। क्या होता है भौमितिक रेखांकन? मतलब जो अलग अलग प्रकार के वर्तुल है, चौरस है, उसको भौमितिक रेखांकन, फूल पौधे वगैरह बनाया करते थे। भारत में सबसे श्रेष्ठ मध्य प्रदेश के अंतर्गत हाथी, गेंडा, हिरण आदि ये सब अलग अलग उदाहरण है। मतलब हड़प्पा में से उदाहरण मिला क्या? मिट्टी के बर्तन और भौमितिक आकृति। मध्य प्रदेश से क्या मिला? तो क्या हाथी, गेंडा और हिरण के चित्र। अजंता और एलोरा की गुफा से जो चित्र है वो तो बेजोड़ है। मतलब चित्रकला के सबसे श्रेष्ठ उदाहरण के रूप में यदि कोई जगह देखने लायक है तो महाराष्ट्र में आई हुई अजंता और इलोरा की गुफा। भारत में पारंपरिक रूप से मांगलिक प्रसंगों पर स्वस्तिक, स्वस्तिक मतलब साथिया, कलश, गणेश जी के चित्र आज भी आप लोग गाँव में जाओ तो गाँव में जब भी जिसके भी घर पर शादी ब्याह होते तो उसकी बाहर की दीवारों पर कंकु या तो गुलाल से कलश बनाते हैं, साथियाँ बनाते हैं, गणेश जी की मूर्तियाँ बनाते हैं दीवारों में। और आज भी दीपावली नज़दीक है तो आप लोगों को मालूम है कि हम सिरोड़ी कलोर से आज भी रंगोली को बनाने की जो परंपरा है वो चित्रकला की श्रेष्ठ परंपरा मानी जाती है। इस तरह से पाँच छः मुद्दे इसके अंतर्गत आप लोग लिख सकते हो। इस प्रकार अंत तक आप लोगों ने मेरा वीडियो देखा, उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। यदि वीडियो पसंद आता है तो लाइक कर, सब्सक्राइब कर, इनको शेयर करना ना भूले। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी प्रकार की जानकारी हो या तो कोई भी प्रकार की क्वायरी हो तो मैं Harshad Jani nine eight two double five eight one five three nine पर मेरा संपर्क करके आप वीडियो से रिलेटेड कोई भी दिक्कत या तो विशेष से रिलेटेड दिक्कत का समाधान कर सकते हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।